और इस वक्त हिमाचल पिर्देश से श्रिमला से हमारी समवादाता वर्षा मेरे साथ जुड़ी हुई है फिलाल हिमाचल पिर्देश में राजधानी श्रिमला में हिमाचल की स्यासत को लेकर तरह तरह के कयासों को लेकर किस तरह की चर्चाएं हैं वर्षा क्या सब कुछ थम जो स्यासी वबाल मचा हुआ था कॉंग्रेस पर सरकार पर जो संकट के बाडल मंडराय हुई थे वो अब छड़ चुके हैं या अभी भी खेल बाकी है जे नासिर देखिए जिस तरह से हिमाच्य प्रदेश में अभी राजनिती में उठा पटक देखने को मिल रही है और जिस तरह से कॉंग्रेस के विधायक वहाँ पर नराज नजर आ रहे हैं ये नराजगी पहले से ही बनी हुई थी और राज्यसवाज चुनाव के दौरान जो मुख्य मंत्री को कई चीजों को लेकर चिठियां लिखते रहते थे ये चीजे सभी को पता थी कि नराजगी कई न कई बनी हुई है लेकिन राज्यसवाज चुनाव में जब देखने को मिला तो यहां पर प्रॉस वोटिंग का बड़ा मसला सामने आया और उसके बाद जो ह अनकारी देदे कि अभी जिस तरह से हर्याना में जो यहां के च्छे वागे विधायक बैठे हुए उनके साथ जो विक्रमजित्य की मीटिंग भी चल रही है जिस तरह से कल रात से वहां पर चले गए थे तो यहां पर इस तरह की घटनाय देखने को मुर्थ बाते सुनने मे आ रही थी और वहीं अगर बात करें तो आज प्रतिवा सिंग ने की है जिसमें पत्रकारों ने उनसे कई सवाल पूछे और विजीपी में जाने को लेकर भी सवाल पूछा गया लेकिन उन्हों ने यहां पर कोई प्रति किया इस पर नहीं दिया नहीं कोई मनाही की है और न के लिए रवाना हो चुके हैं लेकिन उन्होंने बागी विदायकों से बाचीत की उन्हें मनाया गया या फिर और कुछ बात ने थी वो अभी किसी को नहीं पता सब यहीं समझे दें कि वो मनाने के लिए पहुंचे थे और जो भी विदायके जिसमें तीन-चार विदायक तो पिल्कुल उनके बहुत करीबी हैं चाहे राजन राना की बात की जाए सुधिर शर्मा की बात की जाए लेकिन प्रदबा सिंग का जो अंदाज है इस वक्त वर्शा कल भी उनसे एक सवाल पूछा गया था कि क्या सरकार सेफ है तो उन्होंने खामोशी अक्तियार कर ली उसक प्रेस कॉंफरेंस उसमें वो थी उन्होंने का कि हमारे जो प्रत्याशी यहां से आ रहे हैं हमें अफसोस है और हमारी जो प्रॉब्लम सी हमने इनके सामने रखी है एक चर्चा यह भी आ रही है कि जो कोडिनेशन कमेटी बनाने का जिक्र किया जा रहा उससे भी वो खुश साथ है जी बिल्कुल नासिर देखें यहां पर अगर बात करें तो प्रतिभा सिंग की नराज़गी भी काफी स्वामें से चल रहे थी क्योंकि बार बार वो जब भी पत्रकारों के सामने आती थी तो वो एक ही बात कहती थी कि मुख्यमंत्री से बार बार कहा जा रहा है कि स संगठा नहीं इस वक्तकों और दो नहीं दिया जा रहा है तो हमकर इस कॉथ यैद्य बधा आता हरा है क्योंकि अपने social media handle पर भी वो चीज़े डाल रहे हैं कि हमें जो मुख्यमंत्री के चेहरे से नराजगी है कि उन्हें बदला जाए तो शायद हम वापिस आजाएंगे और उनका ये कहना भी है कि हमारी जो काम है वो नहीं किये जाते थे बार-बार हम मुख्यमंत्री के अपनी बाते रखते थे तो वह बाते पूरी नहीं होती थी और वहीं जिस तरह से प्रतिवा सिंग के बात आप कर रहे हैं तो यहां पर उनके जो अलग बार-बार जो है जवाब बतले हुए नजर आते हैं आज भी प्रेस वारता में मैंने आपको बताए कि उन्होंने कहा क पत्रकारों के सवाल पर उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया भविश्य में क्या होगा इस बात पर उन्होंने जोर दिया है कि यह भविश्य की बात है अभी इस पर कोई विचार उनका नहीं है तो यह अभी बड़ी बात है और साथ ही आपको बात बता दे कि यहां पर क्या अच्छाती वो रह गई थी वो आज फिर से होने वाली है अच्छा मुझे बात और बताईए वर्षा कि इस वक्त कॉंग्रेस का जो अंतर दुंद है वो तो सब को नजर आ रहा है और अभी सब कोछ ठीक नहीं हुआ है कॉंग्रेस में इसी तरह के इशारे मिल रहे हैं लेकिन फिलहाल हिमाचल बीजेपी क्या कर रही है हिमाचल बीजेपी से किस तरह की खबरें आ रही है क्या वो अभी शांती से बैठे हुए हिमाचल में बीजेपी के बड़े नेता या फिर वो भी अपनी अलग लग कोशचों में कुछ नकुछ अलगे हुए है देखिए नासीर अगर हिमाचल वीजेपी की बात करें तो आज भी वीजेपी के कुछ प्रवक्ताओं ने प्रेसवारता की और वीजेपी के प्रवक्ताओं को यहां पर कहना है कि अभी जो जिस तरह से आरूप लगाए जा रहे हैं कि ये वीजेपी द्वारा किया जा रहा है वीजे पी कॉंग्रिस के विधाईकों के साथ संपर्क में हैँ तो उनों ने इस से पूरा नकार दिया है कि वीजे पी का जो आरोप लगाया जा रहे हैं उसे निरधार बताया है उनोंने कहा कि ये पार्टी की अपनी अंतरकला है जो सामने आई है और जो राजनितिक संकट अभी देखने को मिल रहा है कॉंग्रेस पर वो उनकी अपनी नराजगी जो उनके अपने लोग है वो उनसे नराज है और पार्टी की अंतरकला ही अब जो उन्हें जो है कही नहीं हाश्य पर ल पूरी जानकारी के लिए और बातचीत के लिए आप से वक्त वक्त पर अपडेट लेते रहेंगे हिमाचल पिर्देश में जो स्यासी संग्राम इस वक्त नजर आ रहा था जो कॉंग्रेस के अंदर नाराज़्यों का दौर था वह भी पूरी तरह से थमा नहीं है